किसान भाइयों, आपने तुरई जो तो ज़रूर देखा होगा, नेनुआ अलग होता है, तुरई अलग होता है। तुरई के आपके क्षेत्र में क्या कहा जाता है, यही तुरई का प्लांट है और ऐसा ही तुरई होता है, मतलब देसी वाला जो वेराइटी होता है। ऐसे हाइब्रिड वेराइटी में आजकल देखा जाता है जो एक एक हाथ लंबाई इतना बड़ा हो गया है। बहुत सारे कंपनी ऐसे बनाते हैं जो एक एक हाथ वाला होता रहता है, ऐसा भी फलता है। और ऐसा फलने के लिए आप बीज का चुनाव बहुत अच्छा कीजिएगा, कौन सा बीज आप लगाइएगा जिससे ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा हो और कितना खाद दीजिएगा, ये सब सारी चीज़ के बारे में मैं बताऊंगा। इसलिए मेरे वीडियो पे अंत तक आप देखते रहें। ऐसे ही इससे कौन कौन सा बीमारी में काम देता है इसके बारे में भी ज़रूर बताएंगे, इसलिए मेरे वीडियो को अंत तक आप देखते रहें। अगर मेरे वीडियो पे पहली बार आए हैं तो ज़रूर मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। मैं ऐसा ही वीडियो बार बार लाता रहता हूँ। तुरई को देखा जाता है जो ये इतना बड़ा बड़ा होता है, जो आजकल देखा जाता है 400-500 ग्राम का एक तुरई भी होने लगा है। जैसे नेनुआ में हाइब्रिड आने लगा है, वैसे ही तुरई में भी हाइब्रिड आने लगा है। हाइब्रिड का मांग भी ज़्यादा रहता है और दवा में प्रयोग किया जाता है। जैसे आप शुगर है, शुगर लेवल कंट्रोल करने के लिए भी इसे उपयोग किया जाता है, जो कि बहुत अच्छा है और बहुत सारे बीमारी में और भी काम देते हैं और वो आगे हम बताएंगे। अगर मेरे वीडियो पर पहली बार आए हैं तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। ऐसे लगाने का विधि के बात करें तो ऐसे डंडा के सहारे से ऊपर लटका के जिग जैग डंडा करके और बीच में आप जगह छोड़ दीजिएगा पाँच फीट के दूरी पे। जैसे नेनुआ ये जो लगाया जाता है, नेनुआ और करेला एक साथ मेरे क्षेत्र में, आपके क्षेत्र में कैसे लगाया जाता है। और खूब अच्छा ये नेनुआ है, ये बी एन आर कंपनी का नेनुआ मेरा फरा हुआ है और अभी नेनुआ का दाम थोड़ा ज़्यादा है, जिसे घिवरा मेरे तरफ कहा जाता है, आपके तरफ इसे क्या कहा जाता है ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तुरई और इसके नेनुआ के बारे में कमेंट ज़रूर कर सकते हैं। कहीं गिलकी कहा जाता है। ऐसे तो ये बहुत अच्छा होता है और बहुत खूब फलता है, वैसे ही तुरई भी फलता है। तुरई मतलब झिंगुनी भी कहा जाता है मेरे क्षेत्र में तुरई को। तुरई एकदम बहुत अच्छा सुंदर होता है और इसमें सतपुतिया सात मतलब धारी जो निकला रहता है उसे सतपुतिया कहा जाता है तुरई को। और उसका मांग ज़्यादा मेरे क्षेत्र में रहता है। आपके क्षेत्र में कौन सा रहता है मुझे नहीं पता, आप ज़रूर कमेंट करके बता सकते हैं। आजकल लंबा वाला का भी बिक्री ज़्यादा होता है। इसमें आप वर्मी कंपोस्ट एक ट्रॉली आप गोबर की खाद एक एकड़ के लिए रखें और साठ किलो आप यूरिया और चालीस के जी ए पी और तीस के जी पोटास आप ले लीजिए। इसका आधा भाग आप खेत में डाल दीजिए और आधा घर में रख लीजिए। उसका आधा का आधा भाग आप पैंतीस पच्चीस दिन पे डालिए, जब बीज लगाने के पच्चीस दिन बाद, और आधा का जो बचा हुआ भाग जो है उसे आप पचास दिन पे डालिए, उसके बाद आपका फल देना स्टार्ट कर देता है। कोई भी हाइब्रिड कंपनी का हो और उसमें आप माइक्रो न्यूट्रिएंट एक के जी आपको एक एकड़ के लिए डालना होगा और एस एस पी आप एक बोरा आ, मतलब आपको एस एस पी चालीस के जी या तीस के जी आप डाल दीजिए, जो कि खेत के लिए बहुत अच्छा होता है। और अगर मुर्गी का खाद आपको मिल रहा है मतलब मुर्गी का जो बीट आता है तो उससे भी खूब अच्छा खेती होता है और उससे मतलब ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन होता है। अगर वो आधा ट्रॉली मिल रहा है तो आप एक एकड़ के लिए बहुत अच्छा महत्वपूर्ण होता है और उस पर बहुत ज़्यादा फलता है तो इतना ज़्यादा, लेकिन पानी का ज़रूरत बहुत ज़्यादा होता है। और पानी इसमें ऐसे तो आप कम दीजिएगा खाद तो पानी का भी ज़रूरत उतना ज़्यादा नहीं होता है जैसे नेनुआ उनुआ में होता है और कम पानी में भी ये सूटेबल हो जाता है और अच्छा तरह से ये चलता है। और इसे लगाने का बीज का बात करें तो 700 से 800 ग्राम आपको बीज लगता है एक एकड़ के लिए। आप वो जिग जैग लाइन तीन फीट की दूरी पर रखिए तो आप देख सकते हैं ये सब सिर दर्द में आराम दिलाता है, आँख के रोगों के लिए फ़ायदेमंद है, कब्ज के लिए, बवासीर के लिए। यह है यू एस छः हज़ार एक है बासब कंपनी का, ये आप वेराइटी लगा सकते हैं। और भी तरह का वेराइटी है। यू एस छः हज़ार एक जो है वो मुझे बहुत अच्छा पसंद आता है। और साइन का भी आता है, साइन का एफ़ वन करके आता है, एफ़ वन शीतला करके आता है, ये भी लगा सकते हैं। मतलब एफ़ वन मतलब हाइब्रिड वन जो होता है, मतलब ये इससे आप पहली बार हाइब्रिड ये है। और नागा एफ़ वन करके आता है, ये लगा सकते हैं। विजयनगर का आरती आता है और ऊर्जा कंपनी का आता है। मतलब कोई भी कंपनी अच्छा कंपनी चूज़ कीजिए और उसका बीज लगाइए। सात सौ ग्राम प्रति एकड़ में लगेगा।